Hello everyone, welcome to my YouTube channel maestrochartist. My name is Rahul. Stock market technical analysis की सीरीज में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग cams stock का एनालिसिस करने वाले हैं। ये स्टॉक कंटिन्यूसली एक रेजिस्टेंस पॉइंट के नीचे पे ट्रेड कर रहा था। इसने यहाँ पे एक रिवर्सल पैटर्न का फॉर्मेशन दिया है, लार्जर टाइम फ्रेम में ब्रेकआउट दिया है, पुल बैक से भी कंफर्मेशन हुआ है और यहाँ पर अभी अपसाइड मूव करने के लिए रेडी हो चुका है। ये पैटर्न मैंने अपने पुराने वीडियोस में भी बहुत बार एक्सप्लेन किया है और आप इसका रिजल्ट भी देखेंगे तो बहुत अच्छा मिलता है। कप एंड हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन है, कप का फॉर्मेशन है, हैंडल का फॉर्मेशन है, ब्रेकआउट भी हुआ है, रिटेस्ट भी हुआ है और अभी अपसाइड पे मूव करने के लिए ये रेडी हो चुका है। स्मॉलर टाइम फ्रेम में अगर हम सेम पैटर्न के फॉर्मेशन की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको एग्जैक्टली एक चैनल का भी फॉर्मेशन दिखेगा यहाँ पर, जिसको इसने ब्रेकआउट दिया, रिटेस्ट किया और अपसाइड पे मूव करता जा रहा है। ये जो मैंने आपको पैटर्न अभी एक्सप्लेन किया, गूगल में आप देखेंगे तो कप एंड हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन होता है, कुछ इस टाइप का फॉर्मेशन निकल के आता है। ये कप का फॉर्मेशन है, हैंडल का फॉर्मेशन है, ब्रेकआउट दिया, रिटेस्ट करके अपसाइड पे मूव करता है। अभी आपकी एंट्री कहाँ होनी चाहिए, आपका स्टॉप लॉस कहाँ होना चाहिए और आपका टारगेट कहाँ होना चाहिए वो देख लेते हैं। अगर हम लार्जर टाइम फ्रेम में बात करें तो अपने को स्टॉक का क्लियर कट ट्रेंड समझ आता है, आ जाता है। जैसे यहाँ पर आपको क्लियर कट ट्रेंड दिख रहा होगा, इसने एक यहाँ पर अपनी एक सेलर की कैंडल को भी डिफीट किया है, जो एग्जैक्टली प्राइस एक्शन का भी पॉइंट अपने को बता रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आपकी एंट्री अगर 3000 के पास है और अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इसको इन्वेस्ट करना चाहते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है, 2600 के पास आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए और अपसाइड पे टारगेट कितना होना चाहिए वो देखते हैं। अभी अगर आप न्यू फ्रेश एंट्री अगर कोई करना चाहता है तो यहाँ पर वो फ्रेश एंट्री रख सकता है। पुल बैक वाली कैंडल जो है उसके नीचे पे स्टॉप लॉस रख के भी इसको अपसाइड के लिए होल्ड किया जा सकता है। आपका टारगेट अपसाइड के लिए क्या होना चाहिए, मैंने हम आपको हमेशा एक्सप्लेन किया है कि जितने भी पॉइंट्स आप अपने स्टॉप लॉस के रखते हैं, जैसे कि अगर कोई 2600 का यहाँ पे पॉइंट रख रहा है और यहाँ पे 3000 की उसकी एंट्री है तो यहाँ से अप्रॉक्सीमेटली 400 पॉइंट्स का डिस्टेंस निकल के आ रहा है। तो मिनिमम आप वन इस टू टू का टारगेट आपको प्लान करना चाहिए, क्योंकि अगर आप 10 स्टॉक लेंगे तो ऐसा कभी नहीं होता कि 10 के 10 स्टॉक चले, आपके 5 6 7 कितने भी चल सकते हैं। तो एग्जैक्टली हम यहाँ पे इतने पॉइंट्स हमेशा गेन करके रहना चाहिए कि कोई स्टॉक अगर स्टॉप लॉस दे रहा है तो हम उसको यहाँ से मैनेज कर सके। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो 400 पॉइंट्स की जगह आपको 800 का आपका टारगेट होना चाहिए, जो एग्जैक्टली आपका 3800 के पास निकल के आएगा, 3000 के पास जब आपकी एंट्री होगी तब, जो कि आप देखेंगे तो एग्जैक्टली आपका जितना भी ऑल टाइम हाई है उसके पास आपको स्टॉक जो है लेके जाएगा। अब दूसरे पैटर्न की बात आती है ये कि जो मैंने आपको कप एंड हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन बताया था उसका टारगेट लॉन्ग टर्म के लिए कैसा निकलना चाहिए। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये 950 पॉइंट्स का जो है इसका फॉर्मेशन है। 300 से लेके आप 950 पॉइंट्स देखें, जो कि 3950 का टारगेट निकल के आ रहा है हैंडल का, जो एग्जैक्टली अगर आप देखेंगे तो एग्जैक्टली इसी के ऑल टाइम हाई के पास निकल के आ रहा है। तो आपका टारगेट जो है वो अपसाइड पे 3950 होना चाहिए, एंट्री 3000 के पास होनी चाहिए, स्टॉप लॉस 2600 के पास होना चाहिए। स्टॉक जो है डायरेक्टली ऐसा अपसाइड पे नहीं जाता, थोड़ा सा टाइम यहाँ पे इन्वेस्ट करेगा उसके बाद ही अपसाइड पे आपको ब्रेकआउट देगा और लॉन्ग टर्म के लिए हो सकता है कि एक अच्छा स्टॉक आपके लिए बन जाए। प्राइस एक्शन बहुत अच्छा दिख रहा है, अपसाइड पे ब्रेकआउट बहुत अच्छा दिख रहा है। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.